Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस Video Me Ham Janege Ki Ham Ghar Baithe एसबीआई बैंक से चेकबुक जो है किस तरह से बड़ी ही आसानी से चेकबुक मंगवा सकते हैं। तो हम यानी एसबीआई बैंक से हम नेट बैंकिंग के थ्रू जो है चेकबुक कैसे अप्लाई कर सकते हैं, उसी के बारे में हम इस Video में जानेंगे। तो अगर आपको भी चेकबुक से रिलेटेड कोई क्यूरी है या चेकबुक मंगवाना है तो Video को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, वह आप भी बड़ी ही आसानी से अपनी चेकबुक घर बैठे मंगवाएं। दोस्तों, आपको ऑनलाइन चेकबुक मंगवाने के लिए सबसे पहले आपके पास चाहे फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, आप जो भी ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो उस ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो है इसके सर्च बॉक्स में जाकर सबसे पहले हमारे को जो Sbi Netbanking की साइट है उस साइट को हमारे को ओपन कर लेना है। तो आपको सर्च बॉक्स में जाके सबसे पहले Sbi Netbanking जो है टाइप कर देना है और टाइप करके जो है Sbi Netbanking को हमारे को सर्च कर लेना है। जैसे ही हम इसको सर्च करके तो हमारे सामने इस तरह का जो है Sbi Netbanking की वेबसाइट का जो है खुल के हो जाएगी। जहां पर मैंने एरो मार्क कर रखा है वहां पर हमारे को इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसमें जो कंटिन्यू का लॉगिन का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में हमारे को क्या करना है, जो इसकी यूजर आईडी और पासवर्ड जो है आपने सेट कर रखा है पहले से नेट बैंकिंग का, वो हमारे को इसमें सबमिट करना है और जो नीचे कैप्चा कोड दिया हुआ है वो कैप्चा कोड डाल के और सबमिट कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम ये सब करेंगे तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक जो है ओटीपी आ जाएगा। वो ओटीपी हमारे को जो है इसमें डालना है और हमारे को सबमिट कर देना है। जैसे ही हम ओटीपी डाल के इसको सबमिट करेंगे इस तरह का जो है वेबसाइट का पेज खुल के शो हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो रिक्वेस्ट एंड क्यूरीज का एक ऑप्शन जो है आपको शो कर देगा। इसके ऊपर हमारे को सबसे पहले जो है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा कई सारे इसमें जो है रिक्वेस्ट के जो है ऑप्शन आ जाएंगे। अभी हमारे को चेकबुक मंगवानी है तो हमारे को क्या करना है, चेकबुक सर्विस का जो ऑप्शन है चेकबुक सर्विस वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। अगर इसमें से आपको कोई और भी सर्विस लेनी है तो वो भी आप ले सकते हो। इसके बाद में चेकबुक का चेकबुक रिक्वेस्ट का जो है एक ऑप्शन जो है शो हो जाएगा, उसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करोगे इस तरह का जो है पेज आपके सामने शो हो जाएगा। तो हमारे को जो हमारा अकाउंट नंबर है जो इसमें शो कर रहा है उसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हो कि इस तरह से हमारे को शो कर देगा कि जो है maximum threshold limit for each cheque, यानी एक चेक की लिमिट क्या है, नंबर ऑफ चेकबुक, यानी एक चेकबुक आपको जो है एक चेकबुक इसमें मिल जाएगी। अभी इसमें जो थर्ड ऑप्शन है वो है नंबर ऑफ चेक लीव, यानी आप जो है कितने पेज की जो है चेकबुक मंगवाना चाहते हो। तो इसमें आपको जितने भी रिक्वायरमेंट हो 10, 20, 25 और 50 के जो ऑप्शन दे रखे हैं, आपको जितने भी पन्नों की चेकबुक की रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। 10 की है तो 10 या 20 की है तो 20, जो भी है।
इसके बाद में दोस्तों एक ऑप्शन है इंस्ट्रूमेंट सब कैटेगरी, तो इसमें यानी आप ऑर्डर चेक या फिर बेरियर चेक, तो इसमें से आप जो भी चेक इसमें से मंगवाना चाहते हो, तो नॉर्मली हम अगर नेट बैंकिंग के थ्रू चेक मंगवाएंगे तो ये नॉर्मली हमारे को जो है ऑर्डर चेक ही, सॉरी बेरियर चेक ही इश्यू करता है। अगर आप में ऑप्शन खुलता है तो आप ऑर्डर या बेरियर, तो मैं एक आपको एक अलग से लिंक भी दे दूंगा कि आपको कौन सा चेक जो है हमारे लिए ज़्यादा सेफ है, ऑर्डर या बेरियर, या हम एक चेक को दूसरे चेक में कैसे कन्वर्ट करके और इसमें जो है सेफ्टी हासिल कर सकते हैं, तो वो जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चेक का मामला है, इसमें आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है, आपका कहीं चेक हो चेक जो है खो गया तो भी आपके साथ धोखा हो सकता है। तो मैं एक चेक का अलग से वीडियो भी डालूंगा, वो आप ज़रूर देखें। इसके बाद में आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे, सबमिट करते ही आपके सामने आपका अकाउंट नंबर, आपका ब्रांच नेम, आपने जो है चेकबुक, आपने कितने जो है जो है पेज की चेकबुक और जो है चेकबुक की कैटेगरी, ये आपको सब शो कर देगा। अभी है चेकबुक हम कहाँ मंगवाएं, तो इसमें वो भी ऑप्शन दे रखे हैं। रजिस्टर्ड ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपने जो एड्रेस दे रखा है वहाँ पर आपकी चेकबुक जो है पहुँच जाएगी। जो आपका बैंक में जो एड्रेस दिया हुआ है उसके ऊपर आपकी चेकबुक आ जाएगी। या सेकंड ऑप्शन है लास्ट अवेलेबल डिस्पैच एड्रेस, या अगर लास्ट में आपकी चेकबुक डिस्पैच हुई है उसके ऊपर ऑप्शन पर, सेकंड ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो लास्ट में जहां पर आपकी चेकबुक डिस्पैच हुई है वहां पर आप मंगवा सकते हो। और अगर आप कहीं जॉब कर रहे हो, आप कहीं बाहर हो, तो आप जो न्यू एड्रेस है, न्यू एड्रेस पर भी जो है चेकबुक मंगवा सकते हो। तो उसके लिए आपको ये जो है जो एड्रेस है इसमें फिलअप करना है, ये सब करके और नीचे जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है सबमिट कर देना, चेकबुक आपके पास जो है पहुंच जाएगी। Thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.